सर्जो और राई की किंती भारत की प्रमुक्तीन तिलहनी फसलों में होती है, जो देश में आई पीली क्रांती के लिए मुखे रूप से जिम्मिदार है, जिसके कारण भारत में तेल के आयात में ना केवल अनपेक्षित कटोती हुई, बल्कि निल्याग की संभावनाएं भी बड़ी है, विश्व में प्रमुक्तिलहन फसलों में मुंखफली, सर्सो, सोयाबीन और सूरजमुखी है, अमेरिका, ब्राजील, अर्जेंटीना, चीन वा भारत प्रमुक्तिलहन उत्पादक देश है, खृषि विशेशग्यों का कहना है कि अगर सर्सो की खेती विज्ञा जानिक तरीके से की जाए, और बुगाई से लेकर कटाई तर कुछ विशेश बातों का ध्यान रखा जाए, तो फसल को रोगों से बचाया जा सकता है, और अधिक उपजली जा सकती है सर्सो की फसल किसानों में बहुत ही लोग प्रेय है, क्यूंकि ये फसल कम सीचाई और लागत में दूसरी अन्नी फसलों की अपेक्षा अधिक लाब देती है सर्सो की खली में 38-40% प्रोटीन होता है और ये एक अच्छा पशु आहार माना गया है सर्सो की फसल में कम उत्पादन के कारण अधिक बीश्टर उप्युक्त किस्मों का चयन ना करना, आसंतुलित उर्वरक प्रियोग, रोगवा कीटों की रोगथाम ना करना और नमी की सीमित मात्रा साथ ही खरपतवारों का अधिक प्रकोप होना है सर्सो की अच्छी पैदावार किसानों की आर्थिक स्थिती को काफी हद तक प्रभावित करती है सर्सो की खेती में नविन्तम तक्नी के अपना कर भरपूर लाब उठाया जा सकता है सर्सो की खेती के लिए शुरुवात होती है भूमी की तैयारी से जिस जमीन बे खेती की जाती है उसको सबसे पहले खेती के लिए अच्छे से तैयार किया जाता है फसल का उत्पादन बहुत हत्त भूमी की तैयारी के उपर निर्भर करता है सर्जों की अच्छी पैदावार के लिए बलोई दोमट मिट्टी जिसमें जल निकास की सुविधा हो साथ ही अत्यधिक अमलिय वह शारी ना हो उप्युक्त कही जा सकती है हाला कि शारी भूमी में सर्जों की सही किस्म के चुनाव से अच्छी पैदावार ली जा सकती है जहां जमीन शारी हो, वहां प्रती तीसरे वर्ष जिपसम 50 कुईंटल प्रती हेक्टेर की दर से प्रियोग करे जिपसम को मई या जून में जमीन में मिला दे खेट की तैयारी के बाद बारी आती है फसल बुआई की इसके लिए बुआई की समय का ध्यान रखना पहुत जरूरी है अगर हमारी किसान सही समय पर बुआई करते हैं तो उन्हें अच्छी पैदावार मिल सकती है बुआई का उचित समय किसम के अनुसार सितंबर मध्य से लेकर अक्तूबर अन तक का होता है सर्सों में अंकूरन अच्छा हो इसके लिए बुआई के समय दिन का अधिक्तम तापमान 33 डिक्री सेल्सियस से ज्यादा नहीं होना चाहिए सर्सों की बुआई नवंबर में करनी हो तो देरी से बुआई के लिए उप्यूगते किसमों का उप्योग करने से अधिक पैदावार प्राप्त की जा सकती है